अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, लेपर्ड काइट क्लब की जानिब से आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हैं। दोस्तों, रिक्वेस्ट वीडियो का सिलसिला चल रहा है। हमारे कुछ सब्सक्राइबर्स हैं जो पतंग उड़ाना सीख रहे हैं, वो हमसे सवाल करते हैं कि छोटे बच्चों के पेच बता दें कि ढील से वो कैसे लड़ाना चाहते हैं। इसी तरह <clears throat> Talha भाई हैं हमारे, वो वो ये समझते हैं कि उनको कुछ एडवांस लेवल पेच की ज़रूरत है, तो वो कुछ एडवांस लेवल पेच पूछते हैं। इसी तरह कमान तोड़ने का तरीका पूछते हैं। मैंने कई दफ़ा अर्ज़ किया है, वो खींच के ले जाता है। तो मैं फ़िलासफ़ी समझा रहा हूँ, एडवांस लेवल पे जाने के लिए पहले आपको अपने दिमागी तौर पे चीज़ों को तैयार करना है, वो मैं बाद में ज़िक्र करता हूँ। इसी तरह हमारे एक दोस्त हैं ऑस्ट्रेलिया से, वो सब्सक्राइबर हैं हमारे, वो भी ये पूछते हैं कि वो पतंग जैसे ये घूम के फिर एकदम सीधा कैसे खींचता है, मतलब ये चुटकियों पे पतंग तेज़ तेज़ कैसे घूमता है। उनका पतंग तेज़ तेज़ चुटकियों पे ऐसे घूमता नहीं है उन्हें, या फिर चुटकी चलानी नहीं आती तो कैसे चलाते हैं। पहली बात तो ये कि बच्चों के पेच के लिए हमेशा याद रखें, मैंने आपसे कई दफ़ा अर्ज़ किया कि जैसे आप ऊपर से लड़ा रहे हैं तो हवा का तेज़ होना ज़रूरी है। बच्चे इस बात को समझिए कि हवा तेज़ हो तो आप ढील से लड़ाइए, आपके लिए फ़ायदा रहेगा। दूसरी बात आप ये समझिए कि ये जो डोरें जहाँ आपस में टकराती हैं दोनों की, ये चीज़ बहुत अहम है। डोर का अंदाज़ा करना ज़रूरी है दोस्तों। अभी हमारी पतंगबाजी छतों से हो रही है। मिसाल मैं आपको समझाता हूँ कि जैसे आप ऊपर से आना चाहते हैं, आप ढील से आना चाहते हैं, आप ऊपर से आएँ, दूसरा बच्चा भी छत से उड़ा रहा है, किसी की छत नीचे है तो डोर ऐसे होगी, किसी की छत ऊपर है, कोई बहुत ऊपर से उड़ा रहा है तो उसकी डोर ऐसे होगी। दोस्तों ये डोर का आपको अंदाज़ा करना ज़रूरी है, वरना आप यहाँ रखेंगे तो आपने समझा कि मैंने यहाँ रख दी है, पतंग बिल्कुल बराबर हो गई है, हालांकि उसकी पतंग उसकी डोर नीचे है अभी, तो वो खींच के ले जाएगा आपको ऐसे, वो सीधा खींच के ले जाएगा आपको। आप यूँ नचाते रहेंगे, बोलेंगे मेरी कट गई। वो इसलिए कट गई कि आपने ख्याल नहीं किया कि वो ऊपर से उड़ा रहा है, उसकी डोर ऐसे आई हुई है, ये ये उसकी डोर, ये उसकी पतंग है, समझ लीजिए। तो वो ऊपर से उड़ा रहा है तो उसकी पतंग का एंगल ऐसे होगा, और अगर वो छत नीचे से उड़ा रहा है तो उसकी डोर फ़ौरन आ जाएगी, ये ध्यान में रखें आप। वो अगर नीचे से उड़ा रहा है तो उसकी उसकी जो है वो पतंग का एंगल, उसकी डोर का एंगल ये कुछ इस तरीके का होगा। और अगर वो आपकी बराबर से छत से उड़ा रहा है तो फिर दोनों ऐसे ऐसे होंगे। देखिए ये डोर का लेवल ऐसे होगा, तो फिर पतंगों को आपको देख के चलना है मुखालिफ की। आप ऐसे जाएंगे, ऐसे चल के उसके ऊपर लटका के और ये डोर देना शुरू कर देंगे। लेकिन ये ध्यान में रहे दोस्त के ये आपकी डोर उसकी डोर के साथ टच हो। अगर वो टच नहीं हुई तो आपको कैसे पता चलेगा? वो खींचना शुरू करेगा, और वो खींचना शुरू करेगा तो उसकी पतंग नहीं कट रही, इसका मतलब ये है कि आपकी और उसकी डोर के दरमियान गैप है। और अगर आपने ये गैप फिल नहीं किया और उसके बगैर ही डोर ढील देते रहे तो वो खींच के ले जाएगा आपको। अगर ये डोर टच होती तो वो खींचते ही चला जाता।
बात समझ रहे हैं आप? अच्छा, वो खींचेगा कैसे? यानी अगर वो टच हो, डोरी टच होने के बाद खींचेगा तो वो कट जाएगा, और अगर वो डोरी टच अभी खींच रहा है और कट नहीं रहा है, इसका मतलब ये है कि आपकी डोर जो आप घुमा रहे हैं ऐसे कन्ने पे रख के, और वो दूसरा जो है वो खींच रहा है, इसका मतलब वो खींच के काट देगा आपको, क्योंकि अभी आपकी उसकी डोर टच नहीं है। बेहतर तरीका ये है कि आप ऐसे ऊपर से जाएं और ये पतंग को फाड़ के इस तरफ आ जाएं, यानी आपकी पतंग यूँ हो जाए, यानी आपकी पतंग ऐसे चक्कर दे के ऊपर से जा कर के यूँ नीचे से जा कर के इधर हो जाए, यानी इसमें आंकड़ा बन जाए, तो फिर आप ढील चला दें तो फिर वो नहीं खींच सकता है, डबल भी नहीं कर सकता है, तो उसके कटने के चांसेस ज़्यादा होंगे। और ये जहन में रखिए, जब इस तरह ढीलम ढील चलती है वो भी घुमाएगा, आप भी घुमाएंगे, तो जिसकी पतंग बेहवा हुई या जिसकी डोर नरम हुई या जिसकी डोर रुकी या फंसी, वो कट जाएगा। ठीक है बच्चों, अब आते हैं आले रज़ा साहब, आले हसन भाई। ये जो है ना चुटकी, ये ऐसे ऐसे चलती है तो पतंग घूमेगी आपकी। पतंग सही होनी चाहिए, पतंग अच्छी उड़ाइए। हमारे यहाँ अक्सर लोग मांझा तो बहुत अच्छा ले लेते हैं, लेकिन पतंग वो पतंग पे तवज्जो नहीं देते, जिसकी वजह से उनको नुकसान होता है। अच्छी पतंग उड़ाएंगे तभी वो अच्छी उड़ेगी। ऐसे चुटकी से वो घूमेगी और जिस तरफ उसका मुंह बना उस तरफ आप रोक के खींचना शुरू करेंगे तो वो उस तरफ जाएगी। मुंह अगर आपने इस तरफ रोका, यही कंट्रोल है पतंग का, इस तरफ रोका मुंह बना और आपने इस तरफ उसको रोक के खींचना शुरू किया तो पतंग इसी साइड चलना शुरू कर देगी। और अगर आप चाहते हैं कि साइड तेज़ से चले तो फिर आप अपने हाथों से उसको खींचिए ताकत से। खींचने का मतलब ये होता है कि आपके हाथ रुके ना, फंसे ना, चलते रहें। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं तलहा भाई की तरफ। अगर नीचे से ढील का पेच है, एक और पेच बता देता हूँ, आप नीचे से जा रहे हैं, वो ऊपर से आया हुआ है, तो आप उसको खींच के वो यूँ ज़्यादातर दोस्तों ये जहन में रखिए कि जो भी ऊपर से आता है वो ऐसे चक्कर देगा, अपनी डोरी टाइट करेगा, ये आपका अपोनेंट है, तो वो ऐसे खींच के आपको भागेगा छतों के पेच में। आप कोशिश करें कि जिस वक्त वो ऊपर से नीचे आ रहा है आप अपनी पतंग को ऊपर चढ़ा लें, ऐसे आप उस पतंग को हवा में रख लें, तो वो अगर मारता भी है खड़ी डोर पे तो उसके चांसेस हैं कि वो कट जाएगा, ये ध्यान में रखिए दोस्तों। लेकिन पतंग अच्छी उड़ाएं हवा में, याद रखें ढील से पेच लड़ाने के लिए हवा आपका मेन हथियार है। अगर अगर हवा के बगैर लड़ाएंगे तो कट जाएंगे दोस्त, ठीक है। <clears throat> आप ऐसे आंकड़ा दे के उसको ऊपर रोक लें और जो है जैसे ही वो नीचे मारने लगे तो आप सिर्फ अपनी पतंग को सीधा खड़ा रखें, वो कट जाएगा। या फिर आप अपनी पतंग को ऐसे दोबारा से फाड़ लें, घुमा करके उसकी पतंग इधर आ जाए, आपकी पतंग इधर आ जाए, और फिर ये जब आंकड़ा बन जाएगा तो फिर आप इधर घुमाना शुरू कर दें। और ज़ाहिर है वो भी अक्लमंद होगा तो वो खींचेगा नहीं, वो भी फिर घुमाना शुरू कर देगा। फिर वही बात है, आपने ढील को रुकने नहीं देना और, और पतंग को लटकने नहीं देना और हवा में रखना है। जो भी हवा गया वो पहले कट जाएगा। ठीक है दोस्त, अब आते हैं तलहा भाई की तरफ। तलहा भाई हमेशा याद रखें, जो ऊपर से आता है और कमान बनाता है तो छतों के पेच में याद रखिए कोई उसूल या कोई ट्रिक्स इतने कारगर नहीं होती, उसमें असल हालात व वाक़यात आपको देख के चलने हैं।
याद रखें जो भी ऊपर से आता है, हमारे यहाँ जो ग्राउंड में लड़ाने वाला प्लेयर है वो हमेशा आपको ऐसे खींच के भागेगा, वो ढील से नहीं लड़ाएगा, ठीक है। या तो खींच के पूरा जाएगा, आप भी खींचेंगे तो हो सकता है वो खींच करके इस तरह कमान की तरह वो झटका मारे, ये कम डोर पकड़ के यूं झटके से कमान जैसे छोड़ते हैं, तीर कमान चलाते हैं, वो ऐसे जोड़ छोड़ेगा हवा में और आप कट जाएंगे, क्योंकि डोर आपकी नीचे जा रही है, फ़ौरन गिरेगी उसके ऊपर। लोग उमूमन डोर मोटी डोरें उड़ा रहे हैं। हमेशा दोस्तों ख्याल रखें, आपसे एक दरख्वास्त है कि रमज़ान के दिनों में आप पतंगबाजी ज़रूर करें। घर तो आप बदल नहीं सकते अपना, तो जहाँ भी आपकी लोकेशन है, लेकिन एहतियात का दामन तो आप थाम सकते हैं। ज़्यादा मोटी डोरों की ज़रूरत नहीं है। जो पतंगें रमज़ान में उड़ती हैं उनके लिए बारीक डोर हमारी चार सौ चवालीस इवन पैंतीस नंबर डोर बहुत है, ठीक है। अद्धी छः का दस पौना बेहतरीन उड़ता है दोस्तों, चाहे हवा तेज़ हो या हल्की हो। लालच ना करें, ग्रीड ना करें, ज़्यादा पतंग काटने के चक्कर में ना पड़ें, इससे आपका लेवल ख़राब हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। दूसरी एक और बात ताला भाई आपको भी मैं बताना चाहता हूँ कि अगर पता इसमें डोर का भी बहुत किरदार है। आप डोर अगर एक लेवल की यूज़ करते हैं, मिसाल के तौर पे आप बारीक डोर के खिलाड़ी हैं और अगर आप मोटी डोर इस्तेमाल करेंगे तो शुरू में तो आप काट लेंगे, लेकिन बाद में आपको बहुत परेशानी होगी, क्योंकि फिर वो आपको डोर का अंदाज़ा सही नहीं रहेगा, फिर आप वो बारीक के काबिल भी नहीं रहेंगे। याद रखें मोटी डोर का झोल ज़्यादा होता है। कभी ये झोल आप अपने फ़ायदे के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं और कभी ये झोल आप अपने आपके नुकसान में भी जाएगा। जिस दिन हवा ज़्यादा हुई उस दिन आपके लिए कुछ फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि जब आप ऊपर पतंग रख के चलाएंगे, मिसाल के तौर पे आपने यूँ मारा, इसने भी यूँ क्रॉस मारा, तो आप यूँ करके वापस, अगर आपकी खींच अच्छी है तो वापस आप यहाँ से यूँ मार के यूँ उठा लें इसको। ये यूँ खींच के जा रहा है, जैसे ही आपका झोल इसको लगेगा पड़ेगा वो ये कट जाएगा खींचते हुए में, ठीक है। तो ये एक एडवांस लेवल का पेज भी बता दिया और मैंने आपको झोल का फ़ायदा भी बता दिया कि कन्ने अगर आप थोड़े से छोटे बांधेंगे तो आपकी डोर जो है वो इस तरह से गोल हो जाएगी, यानी खम आ जाएगा डोर में। तो वो जब खम आप जब यूँ लेके चलेंगे और यूँ उठाएंगे तो फ़ौरन वो यूँ खींच रहा है तो उसको लगेगा और वो कट जाएगा। मगर ये जहन में रखिए, एक माइंड गेम है। वो अक्सर यही समझेगा कि जब आप ऐसे चलेंगे तो वो यही समझेगा कि आप पूरी कमान उतारते हुए जा रहे हैं। अच्छा, अगर बिलफर्ज आप, ये आपका मुखालिफ है और ये अब आप हैं, अपोजिट कंडीशन सपोज़ करते हैं कि वो ऐसे कमान बना के चला, तो आपके पास ये ऑप्शन है कि आप उसको उठा के दें। अब वो यही समझेगा कि आप भी ऐसे ही खींचोगे। ये जहन में रखें, उसके निन्यानवे परसेंट उसके दिमाग में यही है कि आप ऐसे ही खींचेंगे। सीधा आप सिर्फ तब खींच सकते हैं जब आपके पास ताकत ज़्यादा हो। इसका एक हल ये है कि आप ये चक्कर देके जब डोर करीब आने वाली हो तो आप इसको यूं ज़मीन पे मारें अपनी पतंग ऐसे, तो आपका झोल भी उड़ के लगेगा और वो कट जाएगा।
या फिर उसी के हाथ की तरफ अगर मुंह नहीं बना तो बजाय यूं खींचने के या बाहर को खींचने के, अगर मुंह नहीं बना तो आप इस तरफ खींचें, वो जैसी डोर लगेगी वो कट जाएगा। इसको कहते हैं रुख दिखाना। लेकिन ये रुख दिखाने के लिए टाइमिंग बहुत अहम होती है और आपको आपको अपनी पतंग पे उबूर हो, पतंग आपकी अच्छी हो, इशारों पे चलती हो और फ़ौरन रिस्पॉन्स करे। ये ना हो कि आप ऐसे डोर घुमाते रह जाएं और फिर आप बोलें कि वो कमान खींच के ले गया, तो कमान खींचने वाली के कमाल से ज़्यादा आपकी बदबख्ती है कि आपने पतंग ऐसी सेट नहीं की या अच्छी पतंग नहीं उड़ाई जो आपके गेम में आपको आपके दाव को सपोर्ट नहीं किया जिसने। फ़ौरन मुँह घुमाएं और ऐसे अगर आप खींच नहीं भी सकते तो इसको रोक लेंगे अगर, और तो वो रुख खा जाएगा, खुद ही खींचते हुए रुख खा जाएगा। ठीक है, नीचे के पेच में इसी तरह हर बंदा नीचे से आता है, पतंग घुमाता है और वो ऐसे खींचने की कोशिश करता है। इसमें नुकसान ये होता है कि ये शख्स ऊपर से अगर डोर घुमाता रह जाएगा तो कट जाएगा। तो ये ख्याल रखें कि अगर कोई ऐसे खींच रहा है, कोई बाहर की तरफ खींच रहा है, तो उसका हल ये है कि अगर आपके पास ताकत है तो आप भी खींचिए, आप सीधा भी मार सकते हैं नीचे। दोनों सूरतों में आपके पास ताकत होनी चाहिए। और अगर आपके पास ताकत नहीं है तो आप क्या करें कि उसके हाथ की तरफ, जिस तरफ उसका हाथ है, एंड टाइम पे सिर्फ यूं खींचें उसकी तरफ, यूं। वो इस तरफ खड़ा हुआ है आपके आपके वो राइट से उड़ा रहा है, ये पतंग आपकी है, तो आप उसके हाथ की तरफ खींच देंगे तो वो खींचता खींचता ऐसे ही कट जाएगा खुद ही। लेकिन दोस्तों एक बात ज़रूर ये रखिए, हमारे बच्चे कन्ने कन्ने पतंग लड़ाते हैं इस तरह से बराबर बराबर रख के। हमेशा याद रखें पतंग का उसूल ये है कि पतंग को आगे निकाल के लड़ाएं, उससे पतंग में जान आती है। पतंग की साइड से भी हवा बीच में प्रेशर लेती है और इस साइड से आप खींच रहे हैं हाथ की जानिब से, तो इस साइड से आपका प्रेशर बन रहा है यहाँ से, तो पतंग बीच में हवा लेती है। अगर आप बिल्कुल यहाँ लेंगे तो ये पतंग समझें, ये हमारे यहाँ फिज़िक्स में पढ़ाई जाती है बच्चों को मैट्रिक क्लास में, लीवर का उसूल है, ठीक है। तो ये इस पर कुछ उस, ये याद रखिए कि ये हवा अगर आपकी आगे निकली होगी और ये बीच से लड़ेगी तो आप ज़्यादा अच्छा काट लेंगे। लॉजिक्स को समझें। आजकल जो है पतंगबाजी भी इतना आसान और सादा गेम नहीं है, ठीक है। तो मैंने आपको डोरा मारना बताया। डोर चिपकाने का गेम क्या है, इधर देखिए दोबारा से बताता हूँ मैं आपको। अगर आप नीचे से जा, ऊपर से आ रहा है आपका अपोनेंट और वो कमान बना के जा रहा है, खींच के ले जाता है आपको, आप उसको थोड़ा सा उठा के दीजिए। जैसे ही अच्छा आप उसको जब वो ऊपर आएगा एकदम ऐसा तो नहीं कि वो आके कमान बनाना शुरू कर देगा। आप उसको देखें कि आप एक बार उसको पट, जैसे ही वो थोड़ा सा इधर चलेगा, थोड़ा सा अंदर आएगा, थोड़ा सा बाहर जाएगा, तो आप अपना एक दफ़ा पट मारें। अगर वो डोर, आप यकीन करें, ये प्रैक्टिस आप अपनी रखें, इसको कहते हैं नीचे से पट मारना, और ये कहता है, ये कहलाता है ऊपर से गद्दा मारना, ठीक है। पट मारेंगे, अगर आपकी डोर उड़ के उसको लग गई तो वो वैसे ही फारिग हो जाएगा, कट जाएगा। और अगर नहीं कटा तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि उसकी डोर अभी ज़्यादा मोटी या ज़्यादा भारी नहीं है या उसका झोल ज़्यादा नहीं लटक रहा है, ठीक है दोस्तों। तो इन चीज़ों का ख्याल रखिए। इसके साथ अगर आपको थोड़ी चीज़ और समझनी है तो इसकी नेक्स्ट वीडियो इंशाल्लाह हम इस टॉपिक पे बनाएंगे।
कि जो कन्ने हैं वो कन्नों का इस्तेमाल पेच में कैसे किया जाता है। सब लोग ये तो जानते हैं कि घूमने वाले कन्ने कौन से होते हैं, सुत कन्ने कौन से होते हैं, खेच के लिए कौन सी पतंग इस्तेमाल होती है, खेच के लिए कन्ने कैसे बांधने चाहिए, लेकिन लोगों को ये अंदाज़ा नहीं कि उन कन्नों का इस्तेमाल पेच में अपने फ़ायदे के लिए और सामने वाले के नुकसान के लिए कैसे किया जाता है। इंशाल्लाह हमारी नेक्स्ट वीडियो वो है। अपना और अपने चैनल का बहुत ख्याल रखिएगा। जो प्यार और आप सपोर्ट हमें दे रहे हैं उसको मज़ीद बढ़ाइए। आप खुश और आबाद रहिए।